जय हिंद, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर मिशन खाकी के इस नई वीडियो में। इस वीडियो के माध्यम से खेलों से जुड़े महत्वपूर्ण पॉइंटों को कवर करेंगे जो आपकी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। उन सभी पॉइंटों को हम डिटेल में कवर करते चलेंगे। वीडियो के लास्ट में हमने प्रश्न भी रखे हैं और उन प्रश्नों को भी हम कवर करेंगे। तो वही साथियों, शुरुआत करते हैं आज की शानदार क्लास के साथ। सबसे पहले हम जानेंगे प्राचीन ओलंपिक खेल, ठीक है। तो प्राचीन ओलंपिक खेल यूनान के ओलंपिया शहर में सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में प्रारंभ हुआ था। पहली बार ये खेल ग्रीक देवता ज्यूस के सम्मान में खेला गया था। आपसे अब एग्जाम में पूछ भी सकता है प्राचीन ओलंपिक खेल किस देवता के सम्मान में खेला गया था, तो जो ग्रीक के देवता थे ज्यूस, इनके सम्मान में इस खेल को खेला गया था और इसकी शुरुआत हुई थी सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में। अब बात करते हैं आधुनिक ओलंपिक खेल की। आधुनिक ओलंपिक खेल प्रतियोगिता का प्रारंभ अठारह सौ छियानवे ईस्वी को फ्रांस के वेरोन पियरे डी प्रयासों के प्रयासों से यूनान के एथेंस शहर में हुआ था। ओलंपिक खेल का आयोजन प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर किया जाता है। एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि ओलंपिक खेल का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है, तो चार वर्षों के बाद इस खेल का आयोजन किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक परिषद की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में ईस्वी में हुई थी। सखोन नामक स्थान पर इसकी स्थापना की गई थी और इसका जो मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के लोसाने में साथ ही उसका मुख्यालय स्थित है। भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना उन्नीस सौ चौबीस में की गई थी और इसकी स्थापना सर जे जे टाटा इसके अध्यक्ष थे। सर जे जे टाटा के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और इसके अध्यक्ष भी रहे थे। अब आगे बात करते हैं राष्ट्रमंडल खेल की। ओलंपिक खेल के पश्चात राष्ट्रमंडल अथवा राष्ट्रकुल खेल समारोह विश्व का एक ऐसा दूसरा सबसे बड़ा खेल उत्सव है। इस खेल समारोह का आयोजन प्रायः दो ओलंपिक खेलों के मध्य किया जाता है, जिसे ओलंपिक वर्ष कहा जाता है। एशियाई खेलों को समझ लेते हैं। एशियाई खेल का प्रारंभ 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को नई दिल्ली में हुआ था। एशियाई खेल संघ ने चमकते सूरज को अपना प्रतीक चिन्ह घोषित किया था। महत्वपूर्ण पॉइंट है, ये चमकता हुआ जो सूरज है साथियों, ये एग्जाम में भी पूछ सकता है कि एशियाई खेल का जो प्रतीक चिन्ह है वह क्या है, तो चमकता हुआ सूरज। आप इसको नोट करके चलिएगा और आपके यूपी पुलिस एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं क्रिकेट खेल। क्रिकेट खेल का जन्मदाता इंग्लैंड को माना जाता है। क्रिकेट का जन्म कहाँ से हुआ? इंग्लैंड से। क्रिकेट का पहला टेस्ट अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में ऑस्ट्रेलिया एवं इंग्लैंड के बीच मेलबर्न में आयोजित किया गया था। क्रिकेट का पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच इंग्लैंड व ऑस्ट्रेलिया के बीच उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में मेलबर्न में आयोजित किया गया था। क्रिकेट की सर्वोच्च संस्था आईसीसी है, जिसका मुख्यालय एक अगस्त 2005 ईस्वी से दुबई में है। पहले ये लॉर्ड्स में था।
क्रिकेट शब्दावली के बारे में जान लेते हैं जो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। Chinaman, batsman, bowler, wicket keeper, poppy popping कीज आदि। ये साथियों क्या है, एक क्रिकेट शब्दावली से जुड़े कुछ शब्द हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं और इन शब्दों का प्रयोग क्रिकेट में किया जाता है। हॉकी, हॉकी का पहला संगठित क्लब 1861 ईस्वी में स्थापित Blackheath AB and club है। हॉकी की सर्वोच्च संस्था फेडरेशन इंटरनेशनल दी हॉकी है, जिसकी स्थापना अठारह सौ चौरासी ईस्वी में की गई थी। हॉकी का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच 26 जून अठारह सौ पचानवे ईस्वी को राइल में वेल्थ एंड आयरलैंड के बीच खेला गया। हॉकी का पहला विश्व कप उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में वर्सोलिना में आयोजित किया गया। अब हॉकी के जो परिणाम हैं उनको जान लेते हैं। इसकी लंबाई की अगर मैदान की लंबाई की बात करें तो इक्यानवे पॉइंट चवालीस मीटर इसकी लंबाई होती है मैदान की। मैदान की चौड़ाई 50 से 55 मीटर के बीच और गेंद का वजन 155 से एक ग्राम के बीच होता है। खेल शब्दावली समझ लेते हैं। स्टिक, पेनल्टी, स्ट्रोक और स्कूप शूटिंग, ये साथियों हॉकी की खेल शब्दावली हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं। वॉलीबॉल का जन्म संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ। इस खेल को एक अमेरिकी विलियम्स जी मॉर्गन ने अठारह सौ पचानवे ईस्वी में शुरू किया। इंटरनेशनल वॉलीबॉल फेडरेशन का गठन 1948 ईस्वी में हुआ था। वॉलीबॉल का प्रथम विश्व कप उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में आयोजित हुआ था और उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में वॉलीबॉल ओलंपिक में शामिल किया गया। वॉलीबॉल का परिमाण देख लेते हैं। इसकी जो लंबाई होती है साथियों 18 मीटर और चौड़ाई 9 मीटर होती है। फुटबॉल, फुटबॉल का जन्म इंग्लैंड में हुआ। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में इंग्लैंड में विश्व का पहला football club Sheffield football club है। फुटबॉल मैदान के परिमाप देख लेते हैं। मैदान की लंबाई इक्यानवे से 120 मीटर होती है। मैदान की चौड़ाई 45 से इक्यानवे मीटर के बीच होती है और गेंद का वजन तीन सौ छियानवे ग्राम से चार सौ तिरपन ग्राम के बीच होता है। इसकी खेल शब्दावली देख लेते हैं। Full back, half back, striker, centre penalty kick आदि साथियों इसकी खेल शब्दावली हैं जो एग्जाम में बहुत ही पूछी जाती हैं। टेबल टेनिस, टेबल टेनिस इस खेल का जन्मदाता इंग्लैंड है। इंटरनेशनल टेबल टेनिस एसोसिएशन की स्थापना 1926 ईस्वी में की गई थी। टेबल टेनिस विश्व चैंपियन का मैच पहली बार 1927 ईस्वी में हुआ। टेबल टेनिस विश्व का विश्व चैंपियनशिप दो वर्ष विश्व चैंपियनशिप दो वर्ष के अंतराल पर आयोजित की जाती है। महत्वपूर्ण पॉइंट है, आप इन प्रश्नों को नोट करके चलिएगा क्योंकि ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं।
बास्केटबॉल। बास्केटबॉल का आविष्कार जेम्स स्मिथ ने अठारह सौ इक्यानवे में अमेरिका में किया। इसके अंतर्राष्ट्रीय संघ की स्थापना 1932 में और federation international de basketball association के नाम से हुई। भारत में पहला बास्केटबॉल खेल 1930 ईस्वी में खेला गया। इसका पहला विश्व चैंपियन मैच 1950 ईस्वी में आयोजित हुआ था। बास्केटबॉल के मैदान का परिमाप देखते हैं। बास्केटबॉल के कोर्ट की लंबाई 28 मीटर और कोर्ट की चौड़ाई 15 मीटर होती है। बास्केटबॉल की ऊंचाई जमीन से 3.5 मीटर, बास्केटबॉल का वजन छह से 600 से 650 ग्राम के बीच होता है। शतरंज। शतरंज भारत में ये खेल सातवीं सदी में शुरू हुआ। द फेडरेशन इंटरनेशनल इस खेल को नियंत्रित करती है तथा हर दो साल में एक बार विश्व चैंपियनशिप तय करने के लिए प्रतियोगिता कराती है। शतरंज खेल के सामान देख लेते हैं। इसके बोर्ड को चेकर बोर्ड कहते हैं, जिसमें चौंसठ वर्ग होते हैं। इसमें आठ ऊर्ध्वाधर तथा आठ क्षैतिज पंक्तियां बनी होती हैं। इसके वर्ग दो विपरीत रंगों के रंगों से रंगे होते हैं। हर खिलाड़ी के पास अलग-अलग रंग के सोलह चेंसमैन होते हैं। प्रमुख खेल शब्दावली समझते हैं। Bishop, gambit, checkmate, stalemate pawn, grandmaster, FIDE knight, elo rating, rank, cash और पीसेज आदि साथियों इसकी खेल शब्दावली हैं। आइए अब कुछ महत्वपूर्ण पॉइंटों को समझते हैं जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है और एग्जाम में कई बार इन प्रश्नों को पूछा भी गया है। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं। संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है? राइट आंसर है इसका संबंध फुटबॉल खेल से है। अर्जुन अग्रवाल किस खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध गोल्फ से हो जाता है। कोई खिलाड़ी किसके प्रयोग के कारण ड्रग्स परीक्षण में असफल रहता है? तो वैक्सीन के कारण। झूलन गोस्वामी किससे संबंधित है? राइट आंसर है क्रिकेट से। जीबा मिल्खा सिंह का किस खेल से संबंध है? राइट आंसर है गोल्फ से। भारत के राष्ट्रीय खेल का क्या नाम है? हॉकी। कोपा कप किस खेल से संबंधित है? राइट आंसर है फुटबॉल से। आधुनिक ओलंपिक का पिता किसे कहा जाता है? तो पियरे डी कोवर्टियन को साथियों आधुनिक ओलंपिक का पिता कहते हैं। फेडरेशन कप किस खेल से संबंधित है? राइट आंसर है फुटबॉल से। हॉकी के जादूगर का क्या नाम है? राइट आंसर है मेजर ध्यानचंद। साइना नेहवाल का नाम किस खेल से जुड़ा हुआ है? राइट आंसर है बैडमिंटन। कबड्डी में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? सही आंसर है सात खिलाड़ी होते हैं। क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? राइट आंसर है ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। हॉकी का जादूगर किसे बोलते हैं? राइट आंसर है मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है। द फ्लाइंग सिख किसे कहते हैं? सही आंसर है मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख के नाम से जानते हैं। स्वर्ण बालिका एवं उड़न परी के नाम से किसे जानते हैं? राइट आंसर है पीटी उषा को। जल्लीकट्टू का त्योहार कहाँ पर मनाया जाता है? राइट आंसर है तमिलनाडु में।
एफ I D E किससे संबंधित है? राइट आंसर है शतरंज खेल से। और I H F किस खेल से संबंधित है? हॉकी से। विश्व के सर्वोच्च शिखर पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? राइट आंसर है बछेंद्री पाल। शतरंज के एक बोर्ड में कुल कितने वर्ग होते हैं? सही आंसर है चौसठ। माराडोना किस खेल से संबंधित खिलाड़ी है? तो फुटबॉल से इनका संबंध है। हरभजन सिंह को किस नाम से जाना जाता है? टर्मिनेटर के नाम से इनको जानते हैं। साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से इनका संबंध है। मेरी कॉम किस खेल से संबंधित है? बॉक्सिंग बॉक्सिंग से इनका संबंध है। 2022 में कॉमनवेल्थ गेम कहाँ पर हो, हुए थे? तो डरबन में साथियों गेम खे, गेम खेला गया था। देवधर ट्रॉफी का संबंध किससे है? देवधर ट्रॉफी का संबंध साथियों क्रिकेट से जुड़ा हुआ है। उबेर कप किससे संबंधित है? सही आंसर है बैडमिंटन से इसका संबंध है। इंदिरा गांधी स्वर्ण कप किस खेल से संबंधित है? सही आंसर है क्रिकेट से। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किस फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जाता है? तो बिड़ला फाउंडेशन के द्वारा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया जाता है। ग्रीष्मकालीन खेलों के मध्य कितने वर्षों का अंतराल होता है? तीन वर्षों का इसमें अंतराल होता है। राष्ट्रीय ओलंपिक संस्था का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये साथियों ल्यूसाने में स्थित है। एशियाई खेलों का प्रथम आयोजक कौन सा देश है? तो राइट आंसर है भारत। सनी डेज किसकी पुस्तक है? सुनील गावस्कर जी की यह पुस्तक है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? राइट आंसर है गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से महत्वपूर्ण पॉइंटों को कवर किया है, जो आपके खेल से जुड़े हुए प्रश्न हैं उन सभी को हमने कवर कर लिया है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और जो आपको नोट करने की बातें बताई हैं उनको नोट करके चलिएगा, क्योंकि एग्जाम में यहीं से प्रश्न बन सकता है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, वीडियो शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलूंगा अगली फिर वीडियो में, तब तक के लिए जय।